नमस्कार दोस्तों, let's study GS में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, हम लोग लूसेंट के इंडियन इकोनॉमिक्स शुरू किए थे, जिसमें आज हम लोग दूसरा लेक्चर शुरू करेंगे। पहला लेक्चर हम लोग ऑलरेडी देख चुके हैं। यदि दोस्तों वीडियो आपने नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में जाकर उसको देख लें। दोस्तों वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक और सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन बटन को जरूर दबा लें ताकि मेरे द्वारा डाली गई कोई भी वीडियो की सूचना आपको आसानी से मिलती रहे। आइए दोस्तों शुरू करते हैं दूसरा चैप्टर, आर्थिक समृद्धि एवं आर्थिक विकास। दोस्तों आर्थिक समृद्धि, आर्थिक समृद्धि किसको बोलते हैं? तो आर्थिक समृद्धि से अभिप्राय किसी समयावधि में किसी अर्थव्यवस्था में होने वाली वास्तविक आय से है। सामान्यतः यदि सकल राष्ट्रीय उत्पाद यानी जीएनपी, सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी एवं प्रति व्यक्ति आय में वृद्धि हो रहा हो तो हम कहते हैं कि आर्थिक समृद्धि हो रही है। दोस्तों यहाँ दो शब्द है, जीडीपी यानी भारतीय किसी भी घरेलू सीमा के अंदर जितना भी उत्पादन होता है उसको जीडीपी कहते हैं। और जब जीडीपी में विदेशों से जुड़ी आय को जोड़ लिया जाता है, यानी विदेशों में, यानी कोई इंडियन भारतीय भारतीय यदि विदेश में जाता है और वहाँ से जब कमा के वापस भेजता है, पैसे भेजता है, तो जब उसको ऐड कर लिया जाता है तो जीएनपी मिलता है। तो जीएनपी और जीडीपी तथा प्रति व्यक्ति आय में जब वृद्धि हो रहा हो तो हम कहेंगे कि आर्थिक समृद्धि हो रही है। अर्थात आर्थिक समृद्धि उत्पादन की वृद्धि से संबंधित है, जिसमें कि परिणात्मक परिवर्तन होते हैं, जो कि श्रम शक्ति, उपभोग पूंजी और व्यापार की मात्रा में प्रसार के साथ होता है। अगला पॉइंट है दोस्तों, नोट्स में है, नोट्स में हम लोग देख लेते हैं कि किसी देश की आर्थिक समृद्धि का सर्वाधिक उपयुक्त मापदंड प्रति व्यक्ति वास्तविक आय होता है, यानी प्रति व्यक्ति कितना वास्तविक आय हो वही क्या होता है, किसी भी देश की आर्थिक समृद्धि का सर्वाधिक उपयुक्त मापदंड होता है। अब हम लोग देख लेते हैं आर्थिक विकास। आर्थिक विकास किसको बोलते हैं? तो आर्थिक विकास की धारणा आर्थिक समृद्धि की धारणा से अधिक व्यापक है, यानी आर्थिक विकास सामाजिक, सांस्कृतिक, आर्थिक गुणात्मक एवं परिणात्मक सभी परिवर्तनों से संबंधित है। आर्थिक विकास तब तभी कहा जाएगा जब जीवन की गुणवत्ता में सु-, सुधार हो। आर्थिक विकास के माप में अनेक, में अनेक चर सम्मिलित किए जाते हैं, जैसे आर्थिक, राजनैतिक तथा सामाजिक संस्थाओं के स्वरूप में परिवर्तन, शिक्षा तथा साक्षरता दर, जीवन प्रत्याशा, पोषण का स्तर, स्वास्थ्य सेवाएं, प्रति व्यक्ति उपभोग वस्तुएं। अंतः आर्थिक विकास मूलतः मानव विकास ही है। यानी दोस्तों इसमें क्या है कि आर्थिक विकास जो है ये एक व्यापक अवधारणा है जिसमें गुणात्मक और परिणात्मक दोनों देखेंगे। यानी जीडीपी, जीएनपी और प्रति व्यक्ति आय में तो वृद्धि होगी ही होगी, साथ में प्रति व्यक्ति जो लाइफ एक्सपेक्टेंसी है उसमें भी वृद्धि होगी, उनके शिक्षा के स्तर में बढ़ावा होगा। जब इस तरह के विकास होता है तो उसको बोलते हैं आर्थिक विकास। और इसके पारा इनमें चार इनमें चार जो सम्मिलित है वो होते हैं आर्थिक, राजनीतिक और सामाजिक संस्थाओं के स्वरूप में परिवर्तन, शिक्षा, साक्षरता दर, जीवन प्रत्याशा, पोषण का स्तर, सेवाएं इत्यादि। दोस्तों, भारतीय मूल के नोबेल पुरस्कार विजेता अर्थशास्त्री प्रोफेसर अमर्त्य सेन ने आर्थिक विकास को अधिकारिता तथा क्षमता के विस्तार के रूप में परिभाषित किया था, जिसका तात्पर्य है जीवन पोषण, आत्मसम्मान तथा स्वतंत्रता है। इन्होंने जो प्रोफेसर अमर्त्य सेन है, उन्होंने जीवन पोषण, आत्मसम्मान तथा स्वतंत्रता के रूप में जो है दोस्तों आर्थिक विकास को परिभाषित किया था। जबकि महबूब उल हक जो कि पाकिस्तानी अर्थशास्त्री है, उन्होंने आर्थिक विकास को गरीबी के विरुद्ध लड़ाई के रूप में परिभाषित किया है, चाहे वो गरीबी किसी रूप में ही क्यों ना हो। यानी महबूब हक जो थे वो गरीब गरीबी के विरुद्ध की जो लड़ाई है उसी को क्या बोले हैं उन्होंने, आर्थिक विकास बताया है। अब देख लेते हैं बॉक्स के अंदर कि आर्थिक विकास, आर्थ, सॉरी, आर्थिक समृद्धि केवल परिणात्मक परिवर्तन है, अर्थात इसमें राष्ट्रीय उत्पाद के आकार में परिवर्तन होता है। आर्थिक चरों जिनका परिणात्मक माप संबंध हो में परिवर्तन होता है, यानी आर्थिक परिमाणात्मक, परिमाणात्मक परिवर्तन होता है किसमें, आर्थिक समृद्धि में, यानी जीडीपी, जीएनपी और प्रति व्यक्ति आय में क्या होती है, वृद्धि होती है, तो आर्थिक समृद्धि कहलाती है। लेकिन आर्थिक विकास क्या है कि परिणात्मक एवं गुणात्मक परिवर्तन दोनों होता है इसमें, यानी राष्ट्रीय उत्पाद तथा जीवन की गुणवत्ता दोनों में क्या होती है, सुधार होती है। यानी राष्ट्रीय उत्पाद, सकल घरेलू उत्पाद और जीवन प्रति व्यक्ति आय दोनों में तो इसमें तो वृद्धि होती ही होती है, साथ में व्यक्ति के जीवन में भी सुधार होता है। ऐस जब इस तरह के दोनों सुधार होते हैं तो उसको बोलते हैं आर्थिक विकास, यानी आर्थिक तथा अनार्थिक चरों में परिवर्तन होता है। अगला पॉइंट है कि नोट में है दोस्तों कि किसी देश का आर्थिक विकास प्राकृतिक संसाधन, पूंजी निर्माण एवं बाजार के आकार पर निर्भर करता है। आर्थिक विकास की माप क्या है? तो विभिन्न देशों के आर्थिक विकास के माप तथा विभिन्न देशों के आर्थिक विकास की तुलनात्मक स्थिति ज्ञात करने के पांच दृष्टिकोण मिलते हैं। पहला क्या है कि आधारभूत आवश्यकता प्रत्यागम, यानी मूलभूत जो आवश्यकता है, जिसे कह सकते हैं कि रोटी, कपड़ा और मकान, जो मूलभूत आवश्यकता है वो क्या कहलाएंगे, वो जो है आर्थिक विकास के प्रथम आधारभूत आवश्यकता प्रत्यागम में आएंगे। इसका प्रतिपादन जो है दोस्तों विश्व बैंक ने किया था। दूसरा है जीवन की भौतिक गुणवत्ता निर्देशांक प्रत्यागम, इसका प्रतिपादन जो है मॉरिस डेविस मॉरिस ने किया था। मॉरिस डेविस मॉरिस ने ओवरसीज डेवलपमेंट काउंसिल के कहने पर किया था। इस विधि में किसी भी देश के रहन सहन स्तर यानी आर्थिक विकास की तुलना के लिए तीन आंकड़ों, कौन कौन से, शिशु मृत्यु दर, वयस्क साक्षरता दर यानी अडल्टी एडल्ट लिटरेसी रेट एवं एक वर्ष आयु की जीवन प्रत्याशा यानी life expectancy rate at age one के औसत मान का उपयोग किया जाता है। किसमें? जीवन भौतिक गुणवत्ता निर्देशांक प्रत्यागम में। और इसका वैल्यू जो होता है दोस्तों जीरो से लेकर हंड्रेड पैमाने पर होता है। जीवन की भौतिक गुणवत्ता निर्देशांक निर्देशांक प्रत्यागम जो physical quality quality of life index यानी पी क्यू एल आई का अधिकतम मूल्य हंड्रेड होता है तथा न्यूनतम मूल्य वन होगा। हंड्रेड की ओर बढ़ने पर स्थिति क्या होती है? उत्तम मानी जाएगी और एक की तरफ बढ़ने पर स्थिति खराब का परिचायक होता है यानी मानी जाएगी। अगला पॉइंट होता है दोस्तों क्रय शक्ति क्षमता विधि। इस विधि का सबसे पहले प्रयोग सन उन्नीस सौ तिरानवे में अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने किया था। आजकल विश्व विश्व बैंक इसी विधि का प्रयोग विभिन्न देशों के रहन सहन के स्तर की तुलनात्मक के लिए कर रहा है। अगला पॉइंट है अगला पॉइंट है दोस्तों कि नोट में है, देख लेते हैं नोट में क्या कह रहा है कि नोट विश्व विकास रिपोर्ट 2014 के अनुसार 2012 में क्रय शक्ति क्षमता यानी परचेजिंग पावर प्रायोरिटी की दृष्टि से भारतीय अर्थव्यवस्था विश्व की तीसरी बड़ी अर्थव्यवस्था है। ठीक है, अब चौथा पॉइंट है निवल आर्थिक कल्याण। निवल आर्थिक कल्याण क्या हो, कल्याण क्या होता है दोस्तों कि निवल आर्थिक कल्याण बराबर क्या होता है? सकल राष्ट्रीय उत्पाद यानी जीएनपी में से माइनस कर देते हैं उत्पादन में छिपी लागत, यानी जो भी उत्पादन रखा गया है उस रखने का जो टैक्स होगा, बिजली होगा, बिजली का जो भी होगा वो सब छिपी लागत होती है, तथा आधुनिक नगरीकरण की हानि यानी आधुनिक नगरीकरण करने के लिए जो जंगलों की कटाई की जाती है वो, इसके बाद अवकाश तथा गृहिणियों की सेवा यानी जो छुट्टी के समय था वो, और गृहिणियों की जो सेवा, इन सबको जब जोड़ लेते हैं और उसमें से जीएनपी में से इसको माइनस कर लेते हैं तो निवल आर्थिक कल्याण प्राप्त होता है। सैमुअल्स सैमुअल्सन का यह मत है कि निवल आर्थिक कल्याण यानी नेट इकोनॉमिक वेलफेयर न्यू लोगों के जीवन निर्वाह में सुधार का सही माप करेगा। इस अवधारणा का प्रयोग सबसे पहले डैली तथा काब ने 1989 में किया था। नोट्स में है दोस्तों कि जीवन की गुणवत्ता के सुधार की माप के लिए विलियम नोरधास तथा जेम्स टोबिन ने मेजर ऑफ इकोनॉमिक वेलफेयर यानी मियो की धारणा विकसित की, जिसके बाद सैमुअल्सन ने संशोधित कर नेट इकोनॉमिक वेलफेयर यानी न्यू कहा। अगला पॉइंट है दोस्तों, पांचवा है पैरामीटर आर्थिक विकास का, मानव विकास सूचकांक एसडीआई यानी ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स। इस सूचकांक का प्रतिपादन 1990 में यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम यानी यूएनडीपी से जुड़े अर्थशास्त्री महबूल महबूब उल हक जो कि पाकिस्तान के थे, अमर्त्य सेन भारत के तथा उनके सहयोगियों ने एचडीआई यानी ह्यूमन डेवलपमेंट विकास सूचकांक का जो है डाटा तैयार किया। मानव विकास सूचकांक एक सांख्यिकी सूचकांक है जिसमें जीवन प्रत्याशा, शिक्षा, आय सूचकांक को शामिल किया जाता है। संयुक्त राष्ट्र द्वारा पहला मानव विकास सूचकांक दोस्तों 1990 में जारी किया गया था और प्रत्येक वर्ष इसे संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यानी यूएनडीपी द्वारा प्रकाशित किया जाता है। मानव विकास सूचकांक का उच्चतम मान वन, वन पॉइंट जीरो होता है तक हो सकता है। अब देख लेते हैं दोस्तों कि मानव विकास सूचकांक और दूसरी तरफ है मानव विकास के मामले में देश की स्थिति, यानी जो सूचकांक का वैल्यू दिया गया है उस वैल्यू के अनुसार उस देश की स्थिति क्या होगी। अगर दोस्तों वैल्यू जीरो से पॉइंट फाइव फाइव जीरो से कम हो तो वो जो है निम्न मानव विकास वाले देश कहलाएंगे। अगर दोस्तों पॉइंट फाइव फाइव जीरो से पॉइंट सेवन जीरो जीरो से कम हो तो वो देश मध्यम मानव विकास वाले देश कहलाएंगे। पॉइंट सेवन जीरो जीरो से पॉइंट एट जीरो जीरो से कम होगा तो उच्च मानव विकास वाले देश कहलाएंगे और पॉइंट एट जीरो जीरो से वन तक होगा तो बहुत उच्च मानव विकास वाले देश कहलाएंगे। दोस्तों नोट्स में दिया गया है कि 2012 में मानव विकास सूचकांक यानी ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स जारी नहीं किया गया था। अब देख लेते हैं यूएनडीपी। यूएनडीपी जो कि यूनाइटेड नेशन के छह संस्थाओं में से एक प्रमुख संस्था है। यूएनडीपी संयुक्त राष्ट्र के वैश्विक, वैश्विक विकास का एक नेटवर्क है। इसका मुख्यालय न्यूयॉर्क में अवस्थित है। यूएनडीपी गरीबी उन्मूलन, असमानता को कम करने हेतु लगभग 70 देशों में काम करता है। इसके अलावा देश के विकास को बढ़ावा देने के लिए नीतियों, नेतृत्व कौशल, साझेदारी क्षमताओं तथा संस्थागत क्षमताओं को विकसित करने और लचीलापन बनाने में मदद करता है। आइए दोस्तों हम लोग देख लेते हैं 2020 का मानव विकास रिपोर्ट यानी एसडीआई ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स 2020 का जारी हुआ है। इसको जारी दोस्तों यूएनडीपी करता है। 16 दिसंबर 2020 को जारी किया गया था। इसमें टोटल एक सौ नवासी देशों को सम्मिलित किया गया था। टोटल इसमें एक सौ वन एटी नाइन देश इसमें शामिल हुए थे, जिसमें भारत एक सौ इकतीसवें स्थान पर था। पिछले वर्ष दोस्तों यह एक सौ उनतीसवें स्थान पर था। अगला पॉइंट है दोस्तों, ये सब उतना इम्पोर्टेंट नहीं है, इसलिए हम लोग इसको जल्दी जल्दी स्किप कर देते हैं। इसमें कोई ज़्यादा इम्पोर्टेंस वाले पॉइंट नहीं है, बस इतना इम्पोर्टेंस है। अब देख लेते हैं, इसमें कोई इम्पोर्टेंस नहीं है। आप अब देख लेते हैं दोस्तों, यहाँ पर इंडेक्स दिया गया है। इस इंडेक्स में हम लोग देख लेते हैं कि कौन सा देश, इसको जारी कौन करता है, कौन देश शीर्ष पर है और भारत का उसमें क्या पोजीशन है। दोस्तों पहला है पहला है मानव विकास सूचकांक 2020। दोस्तों मानव विकास 2020 जो है उसको संयुक्त राष्ट्र यूएनडीपी द्वारा जारी किया जाता है। इसमें टोटल 189 देश हैं, जिसमें प्रथम स्थान पर नॉर्वे, द्वितीय स्थान पर आयरलैंड, तीसरे स्थान पर स्विट्जरलैंड है। और इसमें इस इस मानव विकास सूचकांक में दोस्तों भारत का स्थान 131 यानी 131वां पोजीशन है। और सबसे निम्नतम निम्नतम स्थान पर दोस्तों नाइजर है यानी 189 पर। दूसरा है कोविड नाइन्टीन प्रदर्शन नाइनटीन प्रदर्शन सूचकांक 2021। दोस्तों इसको लावी इंस्टीट्यूट ऑस्ट्रेलिया द्वारा जारी किया जाता है। इसमें टोटल 90 देश हैं, जिसमें प्रथम स्थान पर न्यूजीलैंड, दूसरे स्थान पर वियतनाम, तीसरे स्थान पर ताइवान है। भारत इसमें दोस्तों 86 रैंक पर है और सबसे निम्न स्तर निम्न स्थान वाला देश दोस्तों ब्राजील है 98 पोजीशन पर। अगला है वैश्विक लैंगिक अंतराल सूचकांक 2021, इसको दोस्तों विश्व आर्थिक मंच द्वारा जारी किया जाता है। इसमें टोटल 156 देश सम्मिलित है। प्रथम स्थान पर आइसलैंड, फिनलैंड और नॉर्वे है। और जबकि दोस्तों भारत इसमें 140 140 स्थान पर है, जबकि अफगानिस्तान इसमें सबसे अंतिम स्थान पर यानी 156 पोजीशन पर है। अगला है कारोबारी सुगमता सूचकांक 2020। दोस्तों इसको विश्व बैंक द्वारा जारी किया जाता है। इसमें टोटल 190 देश है। भारत का इसमें प्रथम स्थान पर न्यूजीलैंड, द्वितीय स्थान पर सिंगापुर, तीसरे स्थान पर हांगकांग है। भारत इस इस रैंक सूचकांक में दोस्तों 63 पोजीशन पर है, जबकि सोमालिया इस सूचकांक में अंतिम स्थान पर यानी 190 पोजीशन पर है। अगला है वैश्विक भुखमरी सूचकांक 2020। दोस्तों इसमें टोटल 107 देश हैं, जिसको कार्सन वर्ल्ड वाइड जो कि आयरलैंड की है और वर्ल्ड हंगर हिल्फे जो कि जर्मनी का है, दोनों संयुक्त रूप से इसको जारी करते हैं। इसमें प्रथम स्थान पर बेलारूस, दूसरे स्थान पर बोस्निया और तीसरे स्थान पर हर्जगोविना चाड है। दोस्तों इसमें भारत का स्थान नाइन्टी फोर्थ पोजीशन पर है दोस्तों, और अंतिम पोजीशन पर चाड 107 पर है। दोस्तों यहाँ पर गड़बड़ हो गया, थोड़ा सा गलती हुई है कि पहले स्थान पर यानी वैश्विक भुखमरी सूचकांक में पहले स्थान पर बेलारूस है, दूसरे स्थान पर बोस्निया है, तीसरे स्थान पर हर्जगोविना है और चौथे स्थान पर ब्राज़ील है। और इस सूचकांक में भारत चौरानवे स्थान पर है, जबकि इस सूची में अंतिम स्थान पर चाड 107 पोजीशन पर है। अगला है वैश्विक नवाचार सूचकांक 2020। दोस्तों इसको वैश्विक बौद्धिक सूचकांक संगठन द्वारा जारी किया जाता है। इसमें टोटल 131 देश हैं। पहले स्थान पर स्विट्जरलैंड, दूसरे स्थान पर स्वीडन, तीसरे स्थान पर यूएसए और भारत दोस्तों इसमें 48 पोजीशन पर है। इस वैश्विक नवाचार सूचकांक में दोस्तों अंतिम स्थान पर यमन है 131 पोजीशन पर। अगला है विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2021। दोस्तों इसको रिपोर्टर सेंस फ्रंटियर्स पेरिस द्वारा जारी किया जाता है, जिसमें टोटल 180 देश है। पहले स्थान पर नॉर्वे, दूसरे स्थान पर फिनलैंड, तीसरे स्थान पर डेनमार्क है। भारत इसमें 142वें स्थान पर है और इरिट्रिया इस सूचकांक में अंतिम स्थान पर यानी 180 पोजीशन पर है। अगला है बौद्धिक संपदा सूचकांक। दोस्तों बौद्धिक संपदा सूचकांक 2021 जो है US chambers of commerce globalisation policy centre द्वारा जारी किया जाता है। इस सूचकांक में प्रथम स्थान पर यूएसए, दूसरे स्थान पर यूके, तीसरे स्थान पर जर्मनी है, जबकि इस सूचकांक में भारत चालीसवें स्थान पर है और वेनेजुएला इस सूचकांक में अंतिम स्थान पर यानी तिरपनवें स्थान पर है। अगला है लोकतंत्र सूचकांक 2020। दोस्तों इसको द इकोनॉमिक्स इंटेलिजेंस यूनिट द्वारा जारी किया जाता है। टोटल 165 देश है इसमें। प्रथम स्थान पर नॉर्वे, दूसरे स्थान पर आइसलैंड, तीसरे स्थान पर स्वीडन है। इस सूचकांक में दोस्तों भारत तिरपनवें स्थान पर है और उत्तर कोरिया इस सूचकांक में अंतिम स्थान पर यानी 165 पोजीशन पर है। अगला है विश्व प्रतिस्पर्धात्मक सूचकांक 2021। दोस्तों इसको आईएमडी के द्वारा जारी किया जाता है। टोटल देश इसमें सिक्सटी फोर्थ है। पहले स्थान पर स्विट्जरलैंड है, दूसरे स्थान पर स्वीडन है, तीसरे स्थान पर डेनमार्क है और 43 पोजीशन पर दोस्तों भारत है, जबकि वेनेजुएला इसमें अंतिम पोजीशन पर है। अगला है सतत विकास लक्ष्य सूचकांक 2021। दोस्तों इसको sustainable development solution network and sales salesman द्वारा जारी किया जाता है, समाधान नेटवर्क द्वारा जारी किया जाता है, वर्ल्ड सिस्टफैक द्वारा, सॉल्यूशन नेटवर्क एवं बर्टल्समैन शिफ्ट टैग द्वारा जारी किया जाता है। टोटल 165 देश है। प्रथम स्थान पर स्वीडन, दूसरे स्थान पर डेनमार्क, तीसरे स्थान पर जर्मनी है। दोस्तों इस सूचकांक में भारत 120 पोजीशन पर है, जबकि सेंट्रल अफ्रीकन रिपब्लिकन 164 65 यानी अंतिम पोजीशन पर है। अगला है वैश्विक खुशहाली सूचकांक रिपोर्ट 2021। दोस्तों इसको सतत विकास समाधान नेटवर्क द्वारा जारी किया जाता है। टोटल देश 149 है। भारत इसमें दोस्तों प्रथम स्थान पर फिनलैंड है, द्वितीय स्थान पर आइसलैंड है, तृतीय स्थान पर डेनमार्क है, जबकि भारत इसमें दोस्तों 149 पोजीशन पर है और अफगानिस्तान अंतिम पोजीशन, सॉरी दोस्तों भारत इसमें 139 पोजीशन पर है और अंतिम पोजीशन यानी 149 पर अफगानिस्तान है। अगला है पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक 2020। दोस्तों इसको येल विश्वविद्यालय द्वारा जारी किया जाता है। इसमें टोटल 180 देश है। प्रथम स्थान पर डेनमार्क है, दूसरे स्थान पर लग्जमबर्ग है, तृतीय स्थान पर स्विट्जरलैंड है और इस सूचकांक में अंतिम स्थान पर भारत इसमें 168 पोजीशन पर है, जबकि अंतिम स्थान पर लाइबेरिया है 180 पोजीशन पर। अगला है जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2021।
दोस्तों इसको जर्मन वॉच द्वारा जारी किया जाता है। इसमें प्रथम स्थान पर कोई नहीं है, भारत इसमें दसवें पोजीशन पर है, चीन ताइपे इसमें अंतिम स्थान पर है। अगला है वैश्विक जोखिम सूचकांक 2021। दोस्तों इसको भी जर्मन वॉच द्वारा जारी किया जाता है। टोटल इसमें 180 देश है, भारत इसमें सेवेंथ पोजीशन पर है, मोजाम्बिक, जिम्बाब्वे, बहामास दोस्तों प्रथम, द्वितीय और तीसरे स्थान पर क्रमशः है। दोस्तों अब इसमें कोई ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, अगर आपको लगता है तो बुक्स में पढ़ ले, वैसे इसमें कोई इम्पोर्टेंस नहीं है। दोस्तों आज हम लोग यहीं तक रहने देते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।